सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और इस बैल बटन को भी क्लिक करना ना भूले ताकि आप मेरे हर नए वीडियो की अपडेट पासके और ये बिलकुल भी फ्री है आज का जो मेरा रिव्यू है वो है इस चार्म एंड ग्लो आमला अरीठा एंड शीका काई शैंपू के ऊपर जो कि मुझे रसीफ हुआ है बैन लैप की तरफ से इसके बैनिफिट के अगर मैं बात करूँ तो ये हमारे हैर को वॉल्यूमाइस्ट करेगा यानि कि है मारे हैर मे बहुत जादा घनापन महसूस करवाएगा बालो को एकदम घना घना लुपतेगा और नैचरली ये एक ब्लैक कलर का शैंपू है तो हमारे हैर को एक अच्छा सा कलर भी प्रोवाइड करेगा हमारे हैर को बहुत ही जादा सिल्की सॉफ्ट और स्मूध बनाएगा और हमारे ह जो भी नैचरल आइल प्रोड्यूस होता है उसको मैंटेन करेगा क्योंकि बहुत सारे शैंपू मार्केट में आज ऐसे हैं कि हमारे जो स्किन के और हैर के स्काल्प के जो ऑईल है नैचरल आइल वाश कर देते हैं इसलिए हमारे हैर है जो डल और डाइमेज होने स्टार्ट हो जाते हैं बड़ ये शैंपू ऐसा कुछ नहीं करेगा क्योंकि एक नैचरल और आयर्विदिक शैंपू है साथ हमारे बालों को अच्छे से क्लीन करेगा स्काल्प को भी नरीश करेगा और एकदम स्ट्रॉंग और हेल्दी है प्रोड़ कराएगा अगर आपके लॉंग है तो आपको जरूर इस शैंपू के लिए जाना चाहिए कि आपको इसके नाम से समझी आगया होगा कितना अच्छे इसके इंग्रेडियंट है चलिए अब बात करते हैं इसके रेट की तो ये शैंपू जो है मुझे रिसी हुआ है 350 ml का बॉर्टल और इसकी जो प्राइस है व प्राइस कर सकते हो इसके जो शैल्फ लाइफ है वो है टू यर्ज की चलिए अब बात करते हैं इसके कंपोजिशन की आपको स्क्रीन पर यहां पर इसकी कंपोजिशन दिख रहे होगे यहां पर मेन कंपोजिशन है जो की है आमला तो आमला हमारे बालों को अच्छे से क्लेंज करता है और हमारी जो नैश्रल ऑइल है स्काल्प को उसको रीटेइन करता है और उसके अरावा भी यहां पर बहुत सारे कंपोजिशन दिये हैं आप चेक कर सकते हो मैं यह नहीं कहूंगी कि यह प्यॉर आर्वेडिक आयल है बट इसमें शो भी केमिकल जो भी इंग्रिडेंट डाले गया है वह हमारी स्कीम को कोई भी हाम नहीं पहुचाएगे और यह बहुत ही जादा रिजनेबल शेंपू है गाइस नाइंटी नाइन रुपीज में आपको 350 ml का प्रड़क्ट मिल रहा है लाइक बहुत ही अच्छा शेंपू है अगर आपने देख सकते हो मुझे इसका कितना बड़ा बॉटल रिसीव हुआ है और यह काफी बड़ा बॉटल है यह प्लास्रीक का बॉटल है यहां पे जो है इसका फ्लिप टॉप ओपनर है यहां से आप खोल यह शेंपू को निकाल सकते हो और इस तरह का इसका कुछ पैकेजिंग है अच्छे से दिख रहा होगा स्क्रीन में इसकी फ्रेग्नेंस भी काफी अच्छी है मतलग आयर्वेदिक वाली बिल्कुल नहीं है वरना आयर्वेदिक प्रडक्ट की खास बात यह है कि उनकी फ्रेग्नेंस थोड़े हेक्टिक होती है बड़ ऐसा कुछ नहीं है और बहुत हिसाफ से और अपने स्काल्प में मसाज करती हुए अपलाई करिए आपको जितनी कौंटिटी लगती है और चार से पाच मिनिट तक अच्छे सी वाश करने बाद है को पानी से धोलीजिए इसकी जो फ्रेग्नेंस से आपके बालों में काफी लंबे समय तक बनी रहेगी आपको पता चल जाएगा यह प्रड़क्त इतना अच्छा है मैं जादातर आयर्बेरिक और नैच्छल प्रड़क्त को ही चूप्स करती हूँ अपने चैनल पर रिव्यू करने के लिए ताकि आपको अगर आपने दिवताई हुई चीजों को इस्तमाल करें तो आपको कोई साइड इफेक्ट ना हो आप जाहो तो इसको एवरीडे यूज में भी ले सकते हो बटो में रिकमेंट नहीं करूंगी क्योंकि बालों को इतना जादा वाश कने की नहीं है जादा से जादा आप अगर गरल हो तो टू टाइम से न वीक कर सकते हो एर वाश और अगर आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले और इसी तरह मेरे चैनल को सपोर्ट करते रहें एंड में मैंने अपनी फेस्बूक और इंस्टा की आईडी दे रखी हैं सो डून्ट फोगेट तो फॉलो मी और इंस्टा एंपी तो बाई गाईस में नेक्स्ट वी